आज के समय में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम देखी जा रही है कि हमें बहुत ज़्यादा कमजोरी, थकान, चक्कर इस तरह के सिम्टम सामने आते हैं। पेशेंट एक से एक महंगे महंगे मल्टीविटामिन खाते हैं। जी हम डॉक्टर साहब ये कैप्सूल खा रहे थे, लगभग पच्चीस रुपये का एक कैप्सूल मिल रहा है। तो इतने महंगे महंगे मल्टीविटामिन खा रहे हैं, लगभग एक एक दो दो महीने हो गए और फ़ायदा उनको जीरो है। और जांच उन्होंने करवा ली है, जांच में कुछ ऐसी खास चीज़ें नहीं मिल रही हैं। विटामिन बी ट्वेल्व भी पूरा है और विटामिन डी थ्री भी पूरा है। तो ऐसे व्यक्तियों को क्या होम रेमेडीज लेनी चाहिए वो मैं इस वीडियो में बताऊंगा आपको। वीडियो को कंटिन्यू में देखिए। सबसे पहले जानिए कौन कौन इसको ले सकता है। तो अगर आपको थकान रह रही है, किसी भी वजह से आपको थकान रह रही है और कैसी वाली भी थकान रह रही है कि हम सुबह में फ्रेश फील नहीं करते हैं और हमारी नींद जबकि छः सात घंटे की है, इवन हमारी नींद ज़्यादा आती है तब भी हम अच्छे से फ्रेश नहीं हो पाते हैं, हमें बिल्कुल अच्छा नहीं लगता सुबह उठना, तो बहुत ज़्यादा सुस्ती उनको रहती है, डलनेस रहती है। और अगर उठते हैं तो चक्कर उनको महसूस होता है कि कोई चीज़ हिल रही है, चक्कर उनको बहुत ज़्यादा आते हैं जो वीक हो गए हैं। और देखा जाता है इस तरह के पेशेंट को अगर पाचक शक्ति उसकी कम हो गई है, जो खाना पचना चाहिए उस तरीके से पचना चाहिए, उनकी शक्ति कम हो गई है, ये सारे सिम्टम्स भी साथ में मिलते हैं। आप ये मान के चलिए जिनकी इस तरह की समस्याएं हैं उनके सेक्स पावर भी कम हो जाती है। अगर आपको ब्लड प्रेशर लो की समस्याएं हैं तो भी आप इसको ले सकते हैं। आपने सुना होगा कई बार कि हाइपरटेंशन से बहुत बड़ी प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, मतलब अगर ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ है तो उससे बहुत प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, लेकिन अगर आपका ब्लड प्रेशर डाउन रहता है तो उससे भी कई बार बहुत सारी प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। जिस पेशेंट का ब्लड प्रेशर रहता है ना बहुत कम के साठ सत्तर रह रहा है, साठ सत्तर रह रहा है, इवन फिफ्टी भी रह रहा है, जो नीचे वाला फिफ्टी हो जाता है हमारा, तो उनसे पूछिए कि उनके शरीर के अंदर ये मानिए कि बिल्कुल भी जान नहीं होती, वह डलनेस वो महसूस करते हैं, तो थकान रहती है। और अगर आपका हीमोग्लोबिन कम रहता है, चाहे वो महिला है या फिर पुरुष है, अगर आपका हीमोग्लोबिन डाउन है तो भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इनमें से अगर आपको कोई भी समस्या है और आप अपने अंदर एनर्जी बढ़ाना चाहते हैं, ऊर्जावान बनना चाहते हैं, तो आप आज से ही किशमिश लाइए, बहुत सस्ती आपको मिल जाएगी। इसको आप लेना शुरू कीजिए। अंगूर से बनती है, अंगूर का सीजन है तो आप अंगूर भी ले सकते हैं। रोज़ दो सौ से ढाई सौ ग्राम आप अंगूर खाइए। और अगर आप अंगूर नहीं खा सकते हैं या फिर सीज़न ऑफ है तो आप किशमिश को ज़रूर खाइए। तरीका मैं आपको बता देता हूँ। आपने रात को रोज़ बीस तीस किशमिश डालनी है पानी में और सुबह को उसको छान के आप पी लीजिए। पानी को पीना है, किशमिश को चबा के खाना है, इस तरीके से आप इसको कीजिए। आपको बेनिफिट हंड्रेड परसेंट लगेगा। लगभग एक महीना आप इस्तेमाल कीजिए, एक महीने में आपको हीमोग्लोबिन भी बढ़ा मिलेगा और आपकी बॉडी के अंदर जो वीकनेस थी, चेहरे पे चमक खत्म हो गई थी आपकी, वो सारी कंडीशन आपकी ठीक हो जाएंगी। केवल किशमिश का प्रयोग कीजिए। इसके साथ इस्तेमाल कीजिए आप छुआरे। आप दूध में उसको उबाल लीजिए और वो उबला हुआ दूध ये मानिए कि आप सुबह में ले लीजिए या फिर शाम में ले लीजिए। शाम वाला दूध ज़्यादा लेंगे वो ज़्यादा बेहतर आपके लिए रहेगा। सुबह वाले दूध से पेट में प्रॉब्लम्स कई बार पेशेंट्स को होती है।
तो अच्छे से तीन चार आप छुआरे डाल लीजिए दूध में, उबाल लीजिए और आप उनको दूध को पी लीजिए और बाद में छुआरे खा लीजिए। इस तरीके से करने पे आप देखेंगे आपको ब्रिलियंट रिजल्ट मिलेंगे। सुबह में किशमिश यूज़ कर ली, शाम में या रात में छुआरे इस्तेमाल कर ली। एक महीने के अंदर आपका इम्यून सिस्टम भी बूस्ट हो जाएगा। अगर आपको बार बार कोई समस्या हो रही थी या पेट खराब था, पाचन शक्ति कमज़ोर थी, सारी चीज़ों में आपको फ़ायदा लगना शुरू हो जाएगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए जिससे वो मल्टीविटामिन वगैरह कम यूज़ करें। Thank you so much.